Hello everyone, welcome to Agri Academy. दोस्तों, एग्री एकेडमी के यूट्यूब चैनल पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। और दोस्तों, आज से हमने एक नया सेशन स्टार्ट किया हुआ जिसमें मैं आपको यूपी b.Ed 2021-22 के जो सेमेस्टर एग्जाम कंडक्ट कराए गए थे उसी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर का हम एनालिसिस विद सोल्यूशन करेंगे। और यह क्वेश्चन पेपर हमारा CSJM यूनिवर्सिटी कानपुर के द्वारा कंडक्ट कराया गया था, जिसमें 2020 से लेकर 2022 के जो सेशन चले थे b.Ed के, उसमें सब ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन हुए थे, क्योंकि कोविड का टाइम चल रहा था, इस वजह से ऑब्जेक्टिव बेस्ड क्वेश्चन हो रहे थे। और अभी 2022 से जो नया सेशन स्टार्ट हुआ उसमें सब्जेक्टिव टाइप यानी डिस्क्रिप्टिव में आपको लिखना पड़ेगा, तो जिसमें आपको 10 से 20 क्वेश्चन जो कि ऑब्जेक्टिव मिल जाएंगे या वन लाइनर के फॉर्म में मिलेंगे। तो उसी के पॉइंट ऑफ व्यू से मैं ये प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर जो आपको सामने प्रेजेंट कर रहा हूँ और उसका एनालिसिस विद सोल्यूशन कराऊंगा। तो आइए दोस्तों क्वेश्चन पेपर को स्टार्ट करते हैं। ये हमारा b.Ed 1st semester का फर्स्ट क्वेश्चन पेपर है, फिलोसॉफिकल और Perspectives of Education यानी शिक्षा के दार्शनिक परिप्रेक्ष्य हैं। और ये फर्स्ट पेपर है हमारा जिसमें 100 क्वेश्चन दिए गए थे और उनमें से आपको 75 क्वेश्चन के आंसर देने थे। तो आइए हम दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और दोस्तों, अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, क्योंकि मैं ऐसे ही b.Ed के सभी सेमेस्टर का क्वेश्चन पेपर लाता रहता हूँ और जाके ताकि आपको एग्जाम में काफ़ी हेल्पफुल हो। तो आप लोग हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। और दोस्तों आइए हम क्वेश्चन को देखते हैं और क्वेश्चन को मैं रीड करने के बाद ऑप्शन दूंगा जो इसमें दिए हुए हैं, तो आप थोड़ा सा पॉज करके आंसर खुद से देने की कोशिश कीजिएगा, बाकी तो मैं आंसर बताता रहूंगा आपको। तो आइए दोस्तों हम पहले देखते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट को। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट हमारा कह रहा है कि गुरुदेव रविंद्रनाथ टैगोर सर्वाधिक प्रसिद्ध किस क्षेत्र में हैं। इसमें ऑप्शन दिया हुआ है शिक्षा के, साहित्य के, धर्म के या राजनीति के। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट है यहाँ पर, ये साहित्य से। नेक्स्ट यहाँ पर क्वेश्चन नंबर हमारा टू कह रहा है प्रयोजनवादियों के अनुसार अंतिम सत्य क्या है। ऑप्शन इसमें दिया हुआ वस्तु, आत्मा, ईश्वर, वास्तविक अनुभव। तो क्वेश्चन नंबर टू को ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है हमारा, वास्तविक अनुभव। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर दोस्तों हमारा कह रहा है थर्ड नंबर की प्रयोजनवादियों ने किस प्रकार के अनुशासन पर बल दिया। ऑप्शन इसमें हमारे दिए हुए हैं दमनात्मक, प्रभावात्मक, मुक्तात्मक या स्व अनुशासन। तो क्वेश्चन नंबर थर्ड का ऑप्शन नंबर डी इसमें हमारा करेक्ट है, स्व अनुशासन। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर हमारा कि प्राकृतिक वादियों के अनुसार अंतिम सत्य क्या है। तो ऑप्शन इसमें देखिए वस्तु, प्राकृतिक, ईश्वर या विचार। तो क्वेश्चन नंबर फोर का ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर हमारा करेक्ट है, ये प्राकृतिक है हमारा अंतिम सत्य।
नेक्स्ट यहाँ पर क्वेश्चन नंबर फाइव हमारा कह रहा है, किसने कहा कि दर्शन और शिक्षा एक सिक्के के दो पहलू के समान है? ऑप्शन है J S Ross, John Dewey, Plato या इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर फाइव का ऑप्शन नंबर फर्स्ट यहाँ पर हमारा सही है, जे एस रॉस ने। नेक्स्ट यहाँ पर क्वेश्चन नंबर सिक्स हमारा कह रहा है कि जब समाज के नए सदस्यों को सामाजिक परंपराओं, प्रथाओं और मानकों से परिचित कराया जाता है तो शिक्षा के किन किन उद्देश्यों की पूर्ति होती है? तो ऑप्शन इसमें दिया हुआ है सामाजिक उद्देश्य, व्यक्तित्व उद्देश्य, सामाजिक एवं संवेगात्मक उद्देश्य, व्यक्तित्व एवं सामाजिक उद्देश्य। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है हमारा यहाँ पर, सामाजिक उद्देश्य। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। तो क्वेश्चन नंबर सेवन में जो कि ऑप्शन है, इसमें आपको कॉलम को मैच करना है, यानी फर्स्ट तालिका को सेकंड तालिका से मैच करना है। तो क्वेश्चन नंबर जो सेवन है उसका ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है यहाँ पर हमारा, जो इसमें मैच कर रहे हैं, तो आप लोग मैच कर लीजिएगा देख के। बाकी इसमें ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एट कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा शिक्षा में विवेकानंद के योगदान को दर्शाता है, यानी इनमें से ऐसी कौन सी शिक्षा है जो विवेकानंद के योगदान को दर्शाता है। तो ऑप्शन कह रहा है हमारा नारी शिक्षा, मानव निर्माण के लिए शिक्षा, उत्पादन के लिए शिक्षा और वेदांत शिक्षा। तो दोस्तों इसमें ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट है, यानी मानव निर्माण के लिए शिक्षा। नेक्स्ट ये पर क्वेश्चन हम देखते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन हमारा कह रहा है कि अध्ययन अध्यापन प्रक्रिया में शैक्षिक तकनीकी को अनुप्रयोग को महत्व दिया गया। तो उसमें ऑप्शन दिया आशीर्वाद द्वारा, प्रयोजनवाद द्वारा, यथार्थवाद द्वारा, प्राकृतिकवाद द्वारा। तो ऑप्शन नंबर इसमें हमारा बी करेक्ट है क्वेश्चन नंबर नाइन का, प्रयोजनवाद द्वारा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर टेन कह रहा है यथार्थवाद को समझा जाता है। तो कैसे समझा जाता है? तो इसमें ऑप्शन नंबर टेन का सी करेक्ट है हमारा, कि सत्य प्राप्ति के लिए इंद्रियाग्रह साक्ष्य को प्रदान करने के रूप में, यानी ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है टेन नंबर का। नेक्स्ट है पर क्वेश्चन नंबर इलेवन कह रहा है कि निम्न में से कौन सा शिक्षा के अभिकरणों के लिए सही उपक्रम है? तो क्वेश्चन नंबर इलेवन का ऑप्शन नंबर इसमें भी सी करेक्ट है हमारा, अनौपचारिक, औपचारिकेतर या औपचारिक, यानी ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है इलेवन नंबर का। नेक्स्ट यहाँ पर क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व कह रहा है कि निम्न में से कौन शिक्षा और दर्शन के मध्य संबंध को सही ढंग से व्यक्त करता है? तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का ऑप्शन नंबर यहाँ हमारा बी करेक्ट है कि लक्ष्य तक पहुंचने के लिए शिक्षा साधन प्रदान करती है, जबकि दर्शन लक्ष्य निर्धारित करता है। नेक्स्ट यहाँ पे क्वेश्चन नंबर तेरह नंबर कह रहा है कि यथार्थवाद तथा आदर्शवाद के समन्वय वाली शिक्षा व्यवस्था है। ये किसने कहा था? तो इसमें ऑप्शन दिया हुआ है कि महात्मा गांधी ने, श्री अरविंद की, रविंद्रनाथ टैगोर की या स्वामी विवेकानंद की। तो क्वेश्चन नंबर तेरह का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है हमारा, महात्मा गांधी।
दोस्तों मैं आपको फटाफट क्वेश्चन रीड करूंगा और जो उसके करेक्ट आंसर है उसको मैं आपको बताऊंगा, इसलिए फास्ट रिवीजन हो जाए आपका। तो दोस्तों हम क्वेश्चन नंबर चौदह देखते हैं कि बेसिक शिक्षा की मुख्य व्यवस्था है। तो क्वेश्चन नंबर चौदह का ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है हमारा, स्वावलंबन की भावना व विकसित करना। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर पंद्रह कह रहा है कि बुनियादी शिक्षा पाठ्यक्रम में निम्नलिखित शामिल नहीं था। तो इसमें से क्या शामिल नहीं है? तो क्वेश्चन नंबर पंद्रह का ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है हमारा, माध्यम के रूप में अंग्रेजी। नेक्स्ट यहीं पर क्वेश्चन नंबर हमारा सोलह नंबर कह रहा है कि प्लेटो एक दार्शनिक था। तो कैसे दार्शनिक थे? तो सोलह नंबर का ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है, ये ये हमारे आदर्शवादी थे दार्शनिक। नेक्स्ट यहीं पर क्वेश्चन नंबर सत्रह कह रहा है समाचार पत्र का अभिकरण है। तो क्वेश्चन नंबर सत्रह का ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है हमारा, अनौपचारिक। नेक्स्ट क्वेश्चन अट्ठारह नंबर कह रहा है कि शिक्षा के औपचारिक साधन हैं। तो क्वेश्चन नंबर अट्ठारह का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है दोस्तों, इसमें विद्यालय। नेक्स्ट यहीं पर क्वेश्चन कह रहा है हमारा प्रोजेक्ट विधि को प्रतिपादित किया था, तो किसने किया था? क्वेश्चन नंबर उन्नीस का ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है यहाँ पर, किलपैट्रिक ने। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी हमारा कह रहा है कि बौद्ध धर्म में कितने आर्य सत्य हैं। तो क्वेश्चन नंबर बीस का ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हमारा चार है। नेक्स्ट यहीं पर हमारा कह रहा है क्वेश्चन नंबर इक्कीस कि मध्यम मार्ग संबंधित है। तो क्वेश्चन नंबर इक्कीस का ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है यहाँ पर बौद्ध धर्म से। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर बाईस कह रहा है शिक्षा एक प्रक्रिया है। तो क्वेश्चन नंबर बाईस का ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है हमारे यहाँ पर, आजीवन आजीवन चलने वाली। नेक्स्ट यहाँ पे क्वेश्चन नंबर तेईस कह रहा है शिक्षा का उद्देश्य है। तो शिक्षा का क्या उद्देश्य है? तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री का ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी करेक्ट है हमारा, सर्वांगीण विकास का उद्देश्य। क्वेश्चन नंबर चौबीस हमारा कह रहा है उपयोगी शिक्षा का दूसरा नाम क्या है। तो क्वेश्चन नंबर चौबीस का ऑप्शन नंबर यहाँ हमारा सी करेक्ट होगा विद्यालय पर। सॉरी ट्वेंटी फोर का हमारा ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा, व्यावसायिक शिक्षा। नेक्स्ट क्वेश्चन ट्वेंटी फाइव नंबर कि आदर्शवाद का मुख्य बल है। तो ट्वेंटी फाइव का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है हमारा, शिक्षा के उद्देश्यों पर। नेक्स्ट यहाँ पर ट्वेंटी सिक्स नंबर कह रहा है कि प्रकृति की ओर लौटो नारा किसने दिया था। तो ट्वेंटी सिक्स का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है हमारा, यहाँ पर रूसो ने दिया था। नेक्स्ट यहाँ पर क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन कि निम्न में से कौन सा कथन सत्य है। तो इनमें से कौन सा कथन सत्य है? तो ट्वेंटी सेवन का ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है यहाँ पर हमारा, कला भी है और विज्ञान भी है। अगला क्वेश्चन ट्वेंटी एट नंबर कह रहा है कि प्रयोजनवादी शिक्षा है, तो ये क्या है? तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट का ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है दोस्तों यहाँ पर, अनुभव केंद्रित। नेक्स्ट क्वेश्चन ट्वेंटी नाइन नंबर, यथार्थवाद के अनुसार अंतिम सत्य क्या है? तो ट्वेंटी नाइन का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है यहाँ पर हमारा, पदार्थ।
नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों यहाँ पर हमारा कह रहा है कि कौन अत्यंत यथार्थवादी है? तो क्वेश्चन नंबर तीस का ऑप्शन नंबर यहाँ पर दोस्तों हमारा सी करेक्ट होगा, अरस्तु। Next question thirty first number हमारा कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा आदर्शवाद के अनुसार शिक्षा का आदर्श है? तो क्वेश्चन नंबर इकतीस का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है हमारा, ये आत्म अनुभूति। नेक्स्ट क्वेश्चन थर्टी टू नंबर कह रहा है कि रविन्द्रनाथ टैगोर ने निम्नलिखित स्थान पर विद्यालय की स्थापना की थी, यानी इनमें से कौन से स्थान पर विद्यालय की स्थापना की गई थी? तो थर्टी टू का ऑप्शन नंबर यहाँ हमारा ए करेक्ट है, जो है बोलपुर में। नेक्स्ट यहाँ पर क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री कहना है हमारा, किसने कहा था शिक्षा एक त्रिध्रुवीय प्रक्रिया है? तो ऑप्शन इसमें है, देखिए, तो थर्टी थ्री का ऑप्शन नंबर हमारा बी करेक्ट है, जॉन डीवी ने। नेक्स्ट यहीं पर क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर कह रहा है हमारा कि प्लेटो द्वारा शिक्षा पर लिखी महान पुस्तक है, तो थर्टी फोर का ऑप्शन नंबर यहाँ सी करेक्ट है हमारा, द रिपब्लिक। नेक्स्ट क्वेश्चन यहीं पर थर्टी फाइव नंबर कह रहा है किसने कहा था कि शिक्षा जनतंत्र की दाई है? तो थर्टी फाइव का ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा दोस्तों यहाँ पर हमारा, जॉन डीवी ने। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं हम लोग दोस्तों। क्वेश्चन नंबर इस कह रहा है कि बेसिक शिक्षा को प्रतिपादित किया था, तो थर्टी सिक्स का ऑप्शन नंबर यहाँ हमारा ए नंबर करेक्ट है, गांधी जी ने। नेक्स्ट यहीं पर हमारा कह रहा है थर्टी सेवन नंबर, कौन सी अवधारणा अवधारणा जैन दर्शन से संबंधित नहीं है, यानी इनमें से कौन सी अवधारणा जो है जैन धर्म से संबंधित नहीं है? तो क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है हमारा, निवार। नेक्स्ट यहीं पर कह रहा है हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, सामाजिक दक्षता का प्रत्यय किसने दिया था? तो थर्टी एट का ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हमारा, जॉन डीवी ने। अगला क्वेश्चन यहाँ पर हमारा कह रहा है थर्टी नाइन नंबर कि शिक्षा के द्वारा बच्चों को आत्मनिर्भर बनाने को प्रस्तावित किया गया था, तो किसके द्वारा किया गया था? तो थर्टी नाइन का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है, गांधी जी द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन चालीस नंबर कह रहा है अद्वैत दर्शन के प्रमुखतम संबंध थे, स्तंभ थे, तो क्वेश्चन नंबर चालीस का ऑप्शन नंबर यहाँ हमारा फर्स्ट करेगा, स्वामी विवेका सॉरी शंकराचार्य जी। नेक्स्ट यहीं पर क्वेश्चन नंबर इकतालीस हमारा कह रहा है कि एक भारतीय शिक्षा शास्त्री जो अत्यंत प्राकृतिकवादी थे वो कौन थे? तो 41 का ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है, रविन्द्रनाथ टैगोर जी। अगला क्वेश्चन नंबर 42 हमारा, विवेकानंद के अनुसार शिक्षा एक प्रक्रिया है, तो 42 का ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर करेक्ट है हमारा कि बालक में विद्यमान पूर्णता की अभिव्यक्ति की। नेक्स्ट यहीं पर क्वेश्चन नंबर 43 कह रहा है कि किस विचार के अनुसार शिक्षा के उद्देश्य सत्यम शिवम सुंदरम होना चाहिए? तो 43 का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है हमारा, आदर्शवादी। अगला क्वेश्चन चौवालीस नंबर का रहा है, डीवी के अनुसार शिक्षा से अभिप्राय है, तो 44 का ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है यहाँ पर हमारा।
स्वयं जीवन। नेक्स्ट यहीं पर 45 नंबर कह रहा है प्राकृतिकवाद किस प्रकार के अनुशासन का समर्थन करता है? तो 45 का ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है हमारा, मुक्त्यात्मक। नेक्स्ट यहीं पर 46 नंबर कह रहा है कि प्रयोजनवादी विद्यालय को इस रूप में देखते हैं, यानी जो प्रयोजनवादी विद्यालय को किस इस रूप में देखते हैं, तो 46 का ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है हमारा दोस्तों, समाज का लघु रूप। अगला क्वेश्चन है दोस्तों हमारा कह रहा है फिलोसफी दो शब्दों के योग से बना है, तो कौन कौन से है? तो 47 का ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है, philo plus sophia. Next question 48 number, निषेधात्मक शिक्षा का प्रत्यय संबंधित है, तो किससे है? तो 48 का ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है हमारा, बाई रूसो से। और नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं 49 नंबर, क्वेश्चन नंबर 49 हमारा कह रहा है किसने कहा था शिक्षा एक दो ध्रुवीय प्रक्रिया है? तो 49 का ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है, ये हमारे जॉन एडम्स ने कहा था। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है 50 नंबर, रूसो द्वारा शिक्षा पर लिखी महान पुस्तक कौन सी है? तो क्वेश्चन नंबर 50 का ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है हमारा, the Emile. Next question, question number 51 कह रहा है कि गांधी जी का शैक्षिक प्रयोग स्थान टॉलस्टॉय फार्म कहाँ पर स्थित है? तो क्वेश्चन नंबर इक्यावन का ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है हमारा, साउथ अफ्रीका यानी दक्षिणी अफ्रीका में है। नेक्स्ट यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 52 कह रहा है हिंदुस्तानी तालीमी संघ की स्थापना कब हुई थी? तो 52 का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है, 1939 में हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन forty sorry 53 number कह रहा है शिक्षा के साधन है, तो शिक्षा के क्या साधन है? तो 53 का ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है हमारा, इसमें यानी उपरोक्त सभी, औपचारिक, अनौपचारिक या सक्रिय और निष्क्रिय, यानी तीनों इसमें करेक्ट है, यानी all of the above. Next question 54 number, Gandhi ji के पत्र पर पत्र का क्या नाम था? तो 54 का ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है हमारा, Harijan, option number B correct है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर 55 नंबर, किसने कहा मानव की आंतरिक शक्तियों का स्वाभाविक सामंजस्यपूर्ण एवं प्रगतिशील विकास ही शिक्षा है? तो 55 का ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर करेक्ट हमारा, पेस्टालॉजी ने। नेक्स्ट यहाँ पर 56 नंबर कह रहा है कि आदर्शवाद के अनुसार सत्य है, तो क्या सत्य है? तो 56 का ऑप्शन नंबर यहाँ हमारा ई करेक्ट होगा, विचार। नेक्स्ट यहाँ पर 57 नंबर कह रहा है आदर्शवादी किस प्रकार के किस प्रकार से अनुशासन का समर्थन करता है? तो 57 का ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर करेक्ट है हमारा, कि प्रभावात्मक एवं दमनात्मक दोनों। नेक्स्ट यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 58 कि निम्नलिखित में से कौन प्रतिवादी नहीं है? तो 58 का ऑप्शन नंबर यहाँ हमारा डी करेक्ट होगा, अरस्तु। अगला क्वेश्चन यहीं पर हमारा क्या रहा है 59 नंबर, माताएं आदर्श अध्यापिकाएं हैं और घर द्वारा दी जाने वाली अनौपचारिक शिक्षा ही सबसे अधिक प्रभावशाली व स्वाभाविक है, यह किसने कहा था? तो 59 का ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है, फ्रॉबेल ने।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर साठ कह रहा है कि किसने कहा परिवार शिक्षा का सर्वोत्तम स्थान है और बालक का प्रथम विद्यालय है? तो क्वेश्चन नंबर साठ का ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है यहाँ पर हमारा पेस्टालॉजी ने। नेक्स्ट यहाँ पे क्वेश्चन नंबर हमारा सिक्सटी वन कह रहा है बाल देव भव की संकल्पना किसने दी? तो सिक्सटी वन का ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है यहाँ पर हमारा गिजू भाई। नेक्स्ट यहाँ पर सिक्सटी टू नंबर कह रहा है आदर्शवाद संबंधित है, तो किससे है? तो क्वेश्चन नंबर सिक्सटी टू का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है हमारा विचार से। अगला क्वेश्चन दोस्तों यहीं पर हमारा कह रहा है सिक्सटी थ्री नंबर, कौन सी अवधारणा बौद्ध दर्शन से संबंधित नहीं है? तो क्वेश्चन नंबर सिक्सटी थ्री का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है यहाँ पर हमारा समिति से। नेक्स्ट यहीं पर दोस्तों हमारा सिक्सटी फोर नंबर क्वेश्चन कह रहा है गिजू भाई की रचना है, तो क्या है? तो सिक्सटी फोर का ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है हमारा कि प्राथमिक शाला में भाषा शिक्षा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर sixty five. Question number sixty five हमारा कह रहा है सन 1916 में गिजी भाई ने अपना संबंध स्थापित किया, तो 65 का ऑप्शन नंबर यहाँ हमारा सी करेक्ट होगा, दक्षिणा मूर्ति विद्यार्थी भवन से। नेक्स्ट यहीं पर क्वेश्चन नंबर 66 कह रहा है टैगोर किस पुरस्कार के आदता थे? यानी टैगोर किस पुरस्कार के आदता थे? तो क्वेश्चन नंबर 66 का ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है, नोबेल पुरस्कार। अगला क्वेश्चन 67 नंबर का है सर जॉन एडम्स के अनुसार प्राकृतिक वाद में प्राकृतिक कितने के कितने अर्थ हैं? तो क्वेश्चन नंबर 67 का ऑप्शन नंबर दोस्तों यहाँ बी करेक्ट है हमारा दो। अगला क्वेश्चन दोस्तों यहाँ पर हमारा कह रहा है सिक्सटी एट नंबर, शिक्षा नैतिक चरित्र का उचित विकास है, यह परिभाषा किसने दिया? तो सिक्सटी एट का ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है यहाँ पर हमारा कि हर्बर्ट ने। अगला क्वेश्चन दोस्तों यहीं पर कह रहा है जिनका अर्थ है, तो जिनका अर्थ क्या होता है? तो क्वेश्चन नंबर सिक्सटी नाइन का ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा, यानी जीतने वाला। अगला क्वेश्चन दोस्तों सत्तर नंबर कह रहा है बाल जगत होता है, तो क्वेश्चन नंबर सत्तर का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा, एक भिन्न जगत। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों हम लोग सेवेंटी वन नंबर, जिसमें कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सी डीवी की रचना नहीं है? तो सेवेंटी वन का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है, द सोशल कॉन्ट्रैक्ट, यानी ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है हमारा द सोशल कॉन्ट्रैक्ट सेवेंटी वन का। नेक्स्ट यहाँ पर सेवेंटी टू नंबर देखते हैं, डीवी द्वारा शिक्षा पर लिखी पुस्तक कौन सी है? तो सेवेंटी टू का ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी करेक्ट है हमारा, कि democracy and the education and education. Next यहाँ पर सेवेंटी थ्री का, रूसो शिक्षा को किसके नियंत्रण में रखना चाहते थे? तो सेवेंटी थ्री का ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हमारा, नन ऑफ द एबव, न राज्य में, न चर्च में, न समाज में, यानी option number C correct, sorry D correct है हमारा सेवेंटी थ्री का। सेवेंटी फोर नंबर हमारा कह रहा है कि रूसो ने शिक्षा काल को कितने भागों में बांटा था? तो इसमें सेवेंटी फोर का हमारा जो है ऑप्शन नंबर यहाँ पर हमारा डी करेक्ट होगा, ये पांच भागों में बांटा गया था।
अगला क्वेश्चन कह रहा है कि रूस, रूसो का मूल, रूसो जो है मूल रूप से किस देश के निवासी थे? तो 75 का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है, ये स्विट्जरलैंड के निवासी थे। अगला क्वेश्चन 76 कर रहा है जे कृष्णमूर्ति ने सबसे अधिक महत्व किसको दिया है? तो क्वेश्चन नंबर 76 का ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है हमारा, प्रेम को। अगला क्वेश्चन दोस्तों हम लोग देखते हैं 78 नंबर, पाउलो फेरे का जन्म किस देश में, यानी किस देश में हुआ था पाउलो फेरे का? तो 78 का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है, ब्राजील के थे, इनका बर्न जो है ब्राजील में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन ये पर देखते हैं 79 नंबर, विवेकानंद जी ने जिस धर्म सभा में भाग लिया था वह कहाँ हुई थी? तो 79 का जो है ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है, हमारा इंग्लैंड में था, सॉरी अमेरिका में था। ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी करेक्ट है हमारा। तो क्वेश्चन नंबर जो हमारा 79 था उसका ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पर डी करेक्ट था कि अमेरिका में। नेक्स्ट यहीं पर क्वेश्चन हमारा कह रहा है कि क्वेश्चन नंबर 80 कह रहा है गिजू भाई के अनुसार बालक की शिक्षा प्रारंभ होनी चाहिए। तो क्वेश्चन नंबर 80 का ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है हमारा, पठन से। ये हमारे ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर करेक्ट है, पठन से। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं 81 नंबर, क्वेश्चन नंबर 81 कह रहा है डीवी के अनुसार शिक्षक हैं। तो क्वेश्चन नंबर 81 का ऑप्शन नंबर यहाँ हमारा सी करेक्ट है, जिसमें एक सामाजिक और मनोवैज्ञानिक आवश्यकता है। नेक्स्ट ये पर क्वेश्चन नंबर 82 कह रहा है किसने कहा शिक्षा दर्शन का गयाता गतात्मक पक्ष है? तो क्वेश्चन नंबर 82 का ऑप्शन नंबर यहाँ हमारा डी करेक्ट होगा कि सर जॉन एडम्स के द्वारा कहा गया था। अगला क्वेश्चन 83 नंबर हमारा कि चार आर सत्यों में कौन सा सम्मिलित नहीं है, यानी कौन सा इसमें सही नहीं है। तो क्वेश्चन नंबर 83 का हमारा ऑप्शन नंबर ए करेक्ट नहीं है, दुख दूर नहीं हो सकता। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग कि 84 नंबर, निम्नलिखित में से कौन सा दर्शन वेदों की सत्ता मानता है? तो क्वेश्चन नंबर 84 का यहाँ पर हमारा ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा, वेदांत। अगला क्वेश्चन यहाँ पर दोस्तों हमारा क्वेश्चन नंबर 85 कह रहा है कौन सा कथन असत्य है, यानी 85 का कौन सा इसमें कथन सत्य नहीं है। तो 85 का ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है हमारा, जो कह रहा है कि शिक्षा का उद्देश्य बौद्धिक विकास नहीं हो सकता है, यानी ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है ऑप्शन नंबर क्वेश्चन नंबर 85 का। नेक्स्ट यहाँ पर 86 नंबर कह रहा है गणित शिक्षण के लिए गिजू भाई ने किसे समर्थन दिया? तो क्वेश्चन नंबर 86 का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है हमारा, मॉन्टेसरी पद्धति को। अगला क्वेश्चन 87 नंबर, गिजू भाई का पूरा नाम था। तो 87 का ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है हमारा कि गिरजा शंकर भगवान जी वेदिका। नेक्स्ट ए पर 88 नंबर, निम्नलिखित में से कौन सा आदर्शवादी नहीं है? तो क्वेश्चन नंबर 88 का जो है ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है हमारा, डीवी।
नेक्स्ट यहीं पर हमारा 89 नंबर का रहा एमिल क्या है? तो 89 का हमारा ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है, एक ग्रंथ है ये। नेक्स्ट यहीं पर क्वेश्चन नंबर 90 कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन धर कौन सा निम्नलिखित में से जैन धर्म के तीर्थकारक नहीं थे? तो ऑप्शन नंबर इसमें हमारा कौन सा करेक्ट होगा? तो ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा हमारा मैत गल्यान। नेक्स्ट यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 91 कह रहा है कि निम्न में से किसका संबंध रूसो से नहीं है? तो 91 का ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है हमारा विद्यात्मक शिक्षा से। नेक्स्ट यहाँ पर 92 नंबर कह रहा है स्यादवाद का प्रतिपादन किया था, तो किसने किया था? तो 92 का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है हमारा जैन दर्शन दर्शन ने। नेक्स्ट यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 93 कह रहा है शिक्षा जीवन प्रत्यय चल, चलने वाली प्रक्रिया है। 93 का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है यहाँ पर हमारा व्यापक दृष्टि से। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं दोस्तों नंबर 94 नंबर क्वेश्चन नंबर 94 कह रहा है कि किसने कहा स्वस्थ शरीर में स्वस्थ मन का निर्माण ही शिक्षा है? तो 94 का ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है, अरस्तु ने। नेक्स्ट यहीं पर क्वेश्चन नंबर 95 कह रहा है गीजू भाई का जन्म किस राज्य में हुआ? तो क्वेश्चन नंबर 95 का ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है हमारा गुजरात में। नेक्स्ट यहीं पर क्वेश्चन नंबर 96 गीजू भाई के शैक्षिक विचार शिक्षा के किस स्तर तक है? तो 96 का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है हमारा, यह प्राथमिक स्तर तक है। नेक्स्ट क्वेश्चन 97 नंबर कह रहा है गिजुभाई बालकों को बालकों के विद्यालय को किस रूप में विकसित करने पर बल देते हैं? तो 97 का ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है हमारा मंदिर के रूप में। नेक्स्ट यहीं पर दोस्तों 98 नंबर क्या रहा है विवेकानंद के अनुसार सबसे उपयुक्त शिक्षण विधि कौन सी है? तो 98 का ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है हमारा योग। नेक्स्ट यहीं पर क्वेश्चन नंबर 99 कह रहा है टैगोर द्वारा स्थापित शैक्षिक संस्था का वर्तमान नाम क्या है? तो 99 का ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है हमारा Vishwa Bharati. Next and last question दोस्तों हमारा कह रहा है हंड्रेड नंबर टैगोर ने धर्म को किस रूप में स्वीकारा? तो क्वेश्चन नंबर हंड्रेड का ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है हमारा मानव सेवा। दोस्तों ये आपके सौ क्वेश्चन कंप्लीट हो गए और इसके बाद मैं B.Ed सेकंड पेपर में जो फर्स्ट सेमेस्टर का सेकंड जो पेपर हुआ था उसको मैं एनालिसिस विद सोल्यूशन कराऊंगा। तो दोस्तों हमारे वीडियो में बने रहिए ऐसे ही, और हमारे दोस्तों अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों में जरूर शेयर करें, क्योंकि मैं ऐसे सभी b.ed के सेमेस्टर वाइज जो भी पेपर होते हैं प्रीवियस ईयर के और नेक्स्ट ईयर में जो भी एग्जाम कंडक्ट कराए जाते हैं उन्हीं के पॉइंट ऑफ व्यू से जो भी क्वेश्चन पुटअप होते हैं उनको मैं अपलोड करता रहता हूँ। तो दोस्तों हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब। तो आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।